गोल गोल फूली फूली रोटी खाने में तो टेस्टी लगती ही है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये हेल्थ के लिए कितनी ज़रूरी है? और हो भी क्यों ना भाई, खाने पीने की सबसे ज़रूरी चीज़ों में से एक रोटी ही है, क्योंकि इसे रोज़ाना तीन टाइम खाया जाता है और कितना ही खा लो कभी भी बोर नहीं हुआ जाता। कहने को रोटी सबसे हेल्दी माना जाता है, लेकिन बावजूद इसके रोटी के बारे में कोई बात नहीं करता। ऐसे में आज हम इस वीडियो में रोटी खाने के भरपूर फायदों के बारे में ही जानेंगे। पहले आपको बता दें कि छोटी सी दिखने वाली रोटी में भरपूर कैलोरीज, प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जो कि हेल्थ को बूस्ट करने का काम करते हैं। रोटी के फायदों में सबसे पहला आता है डाइजेशन। आपको बता दें कि रोटी में सॉल्यूबल फाइबर होता है, जिसे खाना पचाने में आसानी होती है। वहीं दूसरे नंबर पर आता है वेट लॉस। रोटी पर अगर घी और मक्खन ना लगाया जाए तो उसमें बाकी फूड्स के मुकाबले बहुत ही लिमिटेड अमाउंट में कैलोरीज होती है, जो आपके वजन को बढ़ने नहीं देती। आपको जानकर हैरानी होगी कि रोटी खाने से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम पर भी काबू पाया जा सकता है। अब ऑयली या जंक फूड खाने से कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, ऐसे में रोटी खाकर कॉन्स्टिपेशन की बीमारी से निजात पाया जा सकता है। अब चैनल है हमारा kidney treatment without dialysis, तो किडनी पेशेंट्स के मन में ये सवाल आना लाजमी है कि क्या वो लोग रोटी खा सकते हैं या नहीं। तो आपको बता दें कि किडनी पेशेंट्स रोटी खा सकते हैं, लेकिन कम अमाउंट में, और अगर आप रोटी भी खा रहे हैं तो कोशिश करें कि व्हीट फ्लावर का ही इस्तेमाल करें। इस आटे के इस्तेमाल से आपको बहुत ही फायदा हो सकता है, लेकिन फिर भी किडनी पेशेंट को अपने डॉक्टर की सलाह लेकर ही रोटी खानी चाहिए, क्योंकि ज्यादा अमाउंट में रोटी खाने से ब्लड शुगर बढ़ सकता है, क्योंकि रोटी में हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, जिसमें किडनी इंफेक्शन या किडनी फेलियर का रिस्क बढ़ सकता है। तो जैसा कि आपने वीडियो में रोटी के भरपूर फायदों के बारे में जाना, तो आप इसे डाइट में शामिल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी भी तरह की बीमारी से जूझ रहे हैं तो खाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सलाह कर लें, क्योंकि कई लोगों को सीरियस डिजीज होती है। ऐसे में डॉक्टर आपकी रिपोर्ट्स को देखकर बेहतर तरीके से बता पाएंगे कि आपके लिए कितने अमाउंट में रोटी खाना सही रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ दोबारा मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।